स्वागत करते हैं bageshwar dham के पंडित धीरेंद्र शास्त्री जी का।
जय श्री राम, जय श्री जय श्री राम, जय श्री राम।
सबसे पहले तो आप क्या बुलाना पसंद करते हैं अपने आप को? महाराज बोले?
जब कोई हमको बाबा कहता है तो अंदर से बड़ा Hurt होता है।
हाँ, अरे क्यों?
हम कोई बाबा नहीं, ना हमने कोई आ, संन्यास लिया है, ना भगवान की कृपा से हम दाढ़ी भी इसीलिए नहीं रखते हैं।
अच्छा, आप बाबा नहीं है?
कोई हमें बाबा ना नहीं है। कोई हमें महाराज जी कह सकता, आप हमें आचार्य जी कह सकते हैं, आप हमें शास्त्री जी कह सकते हैं, ये हमें बहुत प्रिय है।
मार, हाँ, अच्छा,
बाबा कहता है कोई तो बाहर से हम नहीं बोल पाते, पर अंदर से लगता है यार भाई कम से कम हमारी दाढ़ी मूछ तो देख,
हाँ। <laughs> तो ठीक है, फिर आप शास्त्री जी कहेंगे, पंडित धीरे, हाँ।
चलेगा दौड़ेगा।
<laughs> ये बताइए, तो ये फिर बाबा कहने का ये कैसे चलन शुरू हुआ फिर?
आप लोगों की देन है,
अच्छा,
आप लोगों ने अपनी मीडिया में बागेश्वर बाबा बागेश्वर बाबा, बस हनुमान जी का नाम है।
जबकि बाबा bageshwar dham वो धाम है। हाँ, हम्म।
I am not Bageshwar, हाँ, हम तो धीरेन्द्र कृष्ण हैं, लेकिन वो आप लोगों की देन है, उस देन को स्वीकार कर रहे हैं।
सबसे पहला सवाल, आपने अब जब खुद ही कहा कि आपने संन्यास नहीं लिया है और आप बाबा नहीं हैं, तो लोग जो आपको भगवान मान के आपके पास आते हैं उनको आप कैसे देखते हैं?
ये पहली बात तो ये बहुत बड़ी भूल है। हम सबको विनम्र हाथ जोड़कर प्रार्थना यही करते हैं कि हम कोई ईश्वर नहीं है, ना हम कोई महापुरुष हैं। हम अपने एक गुरु के साधारण से सेवक हैं और सनातन के एक सिपाही हैं। और हमें जो हनुमान जी की प्रेरणा और गुरु प्रेरणा से जो काम सौंपा गया कि हमें एन can प्रकारेण अपने सनातन के बच्चों को और बहनों को और अपने सनातन को बचाना है और इसकी रक्षा करके हमें पुनः भारत में सनातन संस्कृति का झंडा लहराना है, बस हम उसके सिपाही।
ये, ये बोध आपको कब हुआ?
आ, आ, हमारे परंपरा में ये है, तीन पीढ़ियां गुजर गईं।
अच्छा, हम्म,
हमारे दादा गुरुजी ने 40 वर्ष तक सेवा की बागेश्वर हनुमान जी की, और दादा गुरुजी के भी दादाजी ने की। वो मंदिर हमारी पीढ़ियों दर पीढ़ियों सेवा कर रहा है। आचार्य पुजारी पद पर एक ना एक वहाँ प्रतिष्ठित रहते हैं। हमारी दादी दादाजी के माताजी भी बागेश्वर महादेव की उपासक थी।
हम्म,
और तीसरी पीढ़ी में हम हैं वहाँ सेवा में। तो बचपन काल में ही अभाव का जीवन, तो कभी एक बार दादाजी, हमारे दादाजी महापुरुष थे, भगवत प्राप्त, हनुमान जी का साक्षात आकार था। लोग उनके पास उस जमाने में बड़े बड़े I S, I P S officers, बड़ी बड़ी गाड़ियाँ लेकर, एम्बेसडर गाड़ी हमें आज भी याद है, तो जाते थे। <clears throat> तो हम भी अपने गुरुदेव के पास में कुछ अपेक्षाएं लेकर के गए थे कि आ, जीवन बड़ा विचित्र है, आप सबका भला कर रहे हैं और हम पर भी कृपा करो। उन्होंने कहा रात को आओ।
ये कब आप, आपकी उम्र कितनी थी?
तो नौ दस साल।
नौ दस साल।
हाँ, जीवन बड़ा अद्भुत विचित्र था, उन स्थितियों का बयां करना असंभव है, हमें लगता है जीने से।
हाँ।
तो रात को हम गए, बस प्रणाम किया और घटना घटनी थी सो घट गई। उस रात में हमारी ज़िंदगी की एक नई शुरुआत हुई। उन्होंने स्नान करवाया, हनुमान चा कुछ प्रयोग करवाए, विधि करवाई। उन विधि को करने के बाद वो बागेश्वर महादेव के मंदिर के पास यहाँ हमारी बाहें पकड़ कर ले गए। और हमारे महापुरुष गुरु तो गुरु, बहुत सात आठ फीट के थे हमारे दादाजी, और अद्भुत महापुरुष, सिद्ध पुरुष। और बस उसी रात को एक घटना घटती है और वो जाकर के होता है कुछ ऐसी घटना जो टीवी का विषय नहीं है, एक लाइट जैसी होती है, एक लाइट जैसा प्रकाश होता है और हम भयभीत तो हो ही जाते हैं, बच्चे हैं तो बहुत अति भयभीत हो गए। लेकिन उन्होंने हमारी पीठ थपथपाते हुए कहा, कह दो तुम हमारे हो हम तुम्हारे। और बस हमने कह दिया तुम हमारे और हम तुम्हारे, और काम हो गए। बस उस दिन पे
तो वो तब तक आप जैसे आम बच्चे थे वैसे ही <laughs> तो वो खेलना कूदना स्कूल जाना वो सब था।
अभी भी आम है, कोई खास नहीं। हम अभी भी मंचों पर खेल लेते हैं, आप लोगों के साथ खेल रहे हैं। बचपना गया नहीं, और जिंदगी में बचपना जाना भी नहीं चाहिए, ये भी तो एक खेल ही है, खेल रहे।
हाँ। लेकिन वो अब, अब पीछे कुछ ऐसे प्रकरण हुए ना कि अब, अब वो जो जो आप स्वच्छंद दिखते थे ना दो साल पहले, हम हमारे ही प्रोग्राम में एक बार <laughs> आए थे आप आधी हकीकत आधा फसाना में, तो वो स्वच्छंदता अब क्या कम दिखती है या मेरी गलतफहमी है?
नहीं नहीं नहीं, कुछ सांसारिक वृत्तियों को दृष्टिकोण रखते हुए हमारे द्वारा कुछ ऐसा ना हो जाए जिससे बच्चे गलत कुछ सीख लें, तो बस उस मर्यादा का पालन कर रहे हैं।
अच्छा।
बाकी हम अपनी मनमौजी में न कल पीछे थे न आज हैं, जब भी मन कर लेता है बैट बॉल उठाकर फिर मनमौजी कर लेते हैं। आज भी।
तो आ, ये जो आ, बचपन में जैसा आपने बताया नौ साल की उम्र थी, उसके बाद फिर धाम में आपने बैठना शुरू किया?
उसके बाद पहले तो कर्मकांड, रोज जाना बागेश्वर, वही सेवा पूजा करना जो परंपरा थी वो परंपरा का निर्वहन करना। फिर आ, 2012 के बाद हम परमानेंट वहाँ धाम पर रुके, वहाँ झोपड़ी बनाई, सेवा की।
अच्छा।
फिर शनिवार वो वही चीज़ें जो दादा गुरुजी करते थे, तो गांव के लोग आते थे, किसी का पेट दर्द कर रहा, किसी का, किसी की भैंस गुम गई, किसी की बकरी गुम गई। तो अब गांव का काम है तो आसपास के लोग आते, महाराज जी हमारी भैंस बता दो, हाँ भाई तुम्हारी यहाँ से इतनी दूरी पर है।
वो कैसे पता चलता था आपको?
ये ये गुरु कृपा, यही हमारे परिवार पर जो कि <clears throat> दादा गुरुजी के जो दादाजी थे श्री सन्यासी बाबा, जिनका हम जयकारा लगाते हैं, उन्होंने सवा करोड़ हनुमान चालीसा का पाठ करके हनुमान जी को प्रकट किया था। तो हनुमान जी ने प्रकट होके कहा था साक्षात्कार करवा के करके कि जाओ इस धाम पर अब जो भी आएगा वो झोली भरकर लेकर जाएगा और तुम्हारे वंश में एक न एक यहाँ सेवा करेगा।
हम्म।
तो वो प्राप्ति हुई सन्यासी बाबा को, उन्होंने दी दादा गुरु जी को। दादा गुरु जी ने फिर एक हमारे चाचा जी थे, कुछ दिन वो भी बैठे, अकस्मात उनका शरीर शांत हो गया किसी कारणों से। फिर आ, उसके बाद में फिर दादा गुरु जी ने हमें पकड़ा कि अब तुम सेवा करो। तो ये हमारी कोई नई चीज़ नहीं है, हमारी ये परंपरा में है। लोगों की विचार बताना, लोगों को समाधान देना, ये हमारे वंश में है।
तो ये कोई जादू नहीं है।
कोई सीखी या कोई जादू, ये हमारे वंश की एक परंपरा है। ये अनेक भारत में अनेक जगह है, जैसे उड़ीसा में कोणार्क सूर्य मंदिर के पास एक तामपत्र है, वहाँ हमने लोगों से सुना, हमारे दादाजी ने भी बताया, वहाँ तामपत्र पर लिख कर आता है। वहाँ के आचार्य उस पर लोग अपने प्रश्न रखते हैं और वो तामपत्र पर उकर करके आ जाता है। ये जो हमारे पास परंपरा, ये भी आज की नहीं, महर्षि वाल्मीकि के समय की है। महर्षि वाल्मीकि ने पर्चे पर लिख कर रख दिया था कि आतताई रावण के वध करने के लिए अयोध्या की नगरी में दशरथ नंदन भगवान श्री राम होंगे, केवट का कल्याण करेंगे, सबरी के घर जाएंगे, लंका पार करेंगे, राम सेतु बनाएंगे और रावण का वध करेंगे। जो जो उन्होंने पर्चे पर लिखा वो यथार्थ हुआ। वैसे ही उसी परंपरा का ये दरबार है, जो पर्चे पर लिख जाता वो गुरु कृपा से यथार्थ हो जाता।
तो मैं ये जानना चाह रहा हूं कि अब नौ दस नौ दस साल का बच्चा है, ग्यारह साल का बच्चा है और वो ये सब बातें कर रहा है। अच्छा, स्कूल भी जाते रहे उसके साथ साथ आप?
हाँ, बहुत उपद्रवी रहे।
तो तो <laughs> तो स्कूल स्कूल में फिर बच्चे पूछते होंगे यही सब की?
बच्चे आते थे साथ में सहपाठी, बताओ कौन सा सब्जेक्ट हो रहा है गड़बड़, <laughs> चर्चा कर लेते, वही तुम्हारे अभी पचपन परसेंट ही बन रही है, थोड़ा और मेहनत करो साठ परसेंट।
हाँ हाँ हाँ, पहले बता देते थे आप।
हाँ, और कई बार ऐसी नौबत आती थी कि आ, हमारे <laughs> शिक्षक हमसे कहते थे आप स्कूल मत आया करो, हम क्योंकि सभी क्लासें इकट्ठी कर लेते थे।
क्यों? अच्छा,
अगर हम नौवीं क्लास में बैठे हैं तो क्या ग्यारहवीं, क्या बारहवीं, क्या दसवीं, सब इकट्ठे।
हाँ,
हाँ भाई देखो महाराज, हाथ हस्तरेखा क्या बता रही, ऐसे चलता रहता। वही शिक्षक कहते थे, वो प्रिंसिपल या प्रोफेसर, प्रिंसिपल होते थे, आप, आप आया मत करो। हम कहते थे सर जी हमारा नाम कट जाएगा।
हम्म,
बोले तुम्हारा नहीं कट सकता है, अगर पढ़ लिए होते तो यहाँ ना बैठे होते। <laughs> लेकिन ठीक है, गुरु कृपा थी।
तो क्वेश्चन पेपर पता चल जाता था आपको?
नहीं नहीं, हमने अपने लिए कभी निजी जीवन के लिए अपनी साधनाओं का और बालाजी की कृपा का, सिद्धि का प्रयोग नहीं किया आज तक नहीं।
हम्म,
और कभी आ, किसी के बिना आ, भाव रखे उसके बारे में जानने की कोशिश नहीं की। आपके बारे में हम सिद्धि है तो दुरुपयोग नहीं कर सकते, सिद्धि है, कृपा है तो हम दुरुपयोग नहीं कर सकते। आप भाव रखेंगे तो फिर हमारी मजबूरी है कि जो हमें कृपा है हमें अपने कर्तव्य का पालन करना है। जैसे आपसे कोई क्वेश्चन करे या आपको कोई खबर दे तो आपकी ईमानदारी और कर्तव्य है कि आपको ईमानदारी के साथ, तथ्य के साथ, फैक्ट के साथ उस खबर को दिखाना पड़ेगा, वरना आप चापलूस कहलाएंगे। वैसे ही हमारे पास कोई प्रश्न रखता है तो अगर उत्तर आ रहा तो हम बोलेंगे यस, नहीं आएगा तो नो बोलेंगे, तो मजबूरी है। पर हम पहले से कि हमें इस बारे आदमी के बारे में जान के रखना है, तो ये ये हमारे प्रोटोकॉल में नहीं और हमारी सिद्धि के प्रोटोकॉल में।
कोई आपके पास ऐसा सवाल लेके आता है जो आपको, जो जिसके लिए आपने मना कर दिया हो कि नहीं ये नहीं बताना चाहिए, ये समाज के लिए ठीक नहीं?
हाँ, बहुत बार आया, चार से पाँच बार। आ, गड़े हुए धन के बारे में।
अच्छा,
हमारे बगल पन्ना, हमारे बगल में एक डिस्ट्रिक्ट है पन्ना, पन्ना में हीरा पाए जाते हैं, तो वहाँ के शुरुआत में तो हमने भी दो चार <laughs> खेल किए।
हाँ, हीरा पाया जाता है।
जब फिर बाद में गुरुजी ने मना किया कि उचित नहीं है, लोगों को मिल गया, लाइन लगने लगी लंबी, लोग खदानों पर ले जाने लगे, फिर तो आफत होने लगी, कहीं माता जी का सपोर्ट, कहीं मामा जी का सपोर्ट, और उस वक्त तो उतनी व्यवस्थाएं भी हमारी ठीक ठाक नहीं थी, तो कई लोगों को मिल गया, वो प्रचार हो गया, तो फिर हमने हीरा मिल जाता है, तो मैंने तो छोटे छोटे एक बार हम खुद गए थे <laughs> वहाँ से छोटे छोटे, लेकिन ठीक है, छोटे छोटे सम्मान किया था उस भूमि ने हमारा, तो वहाँ से छोटे छोटे पंद्रह हज़ार का एक बिका था, एक सत्ताईस हज़ार रुपये का बिका था।
क्या आप बता देते हो हीरा कहाँ है? हाँ, आप, आप, आपने खुद भी ढूंढा अपने लिए? अच्छा, हाँ, हम्म, हाँ, फिर क्या? <laughs>
लेकिन फिर गुरुजी ने गुरुजी ने मना कर दिया था, हम अपनी साधना का प्रयोग अपने लिए नहीं कर सकते, निजी जीवन के लिए नहीं कर सकते।
हम्म,
तो वो फिर पूरी पूरा जो धन था लगभग बावन तिरपन हज़ार रुपया, वो हमने उसको बेटी के विवाह में लगाया था।
अच्छा, तो डर लगता था गुरुजी से?
आज भी माँ बाप से आ, कई बार पिताजी को देखकर हमें भी लगने लगता है कि सिद्ध पुरुषों के भी बाप होते हैं। डरना चाहिए। प्रत्येक बच्चे को अपने माता पिता और गुरु से तो डरना चाहिए। अच्छा है, भय अगर नहीं होगा और स्वतंत्र होगा तो गलतियां ज़्यादा होंगी। भय रहेगा और स्वतंत्रता नहीं रहेगी तो गलतियां कम होगी और व्यक्ति सुपरस्टार होगा।
आप, आपके भाई बहन वो नहीं देखते थे कि अरे ये आप अलग राह पे हो, वो अलग राह पे हैं?
नहीं, वो भी हमारे साथ हैं।
अच्छा, हम्म, हम्म,
छोटी हमसे बहन है, बहन से छोटा भाई है, और वो आ, सभी हमारे सपोर्ट करते हैं, पूरा परिवार हमारा।
नहीं तो जब बचपन में,
तो एक हमारे जीवन में एक नई ये बात ये रही कि हमें अपने माइंड के साथ साथ ब्रह्मांड का बहुत सपोर्ट मिला, सबका, सबने बहुत स्नेह लुटाया।
हम्म, अच्छा,
माँ पिताजी का भी वो बात अलग है, गांव के लोगों का, मास्टर का, शिक्षक का। हम बचपन से ही हमें एक चीज़ रही, मना नहीं रहा कोई भी चीज़। वो सब लोग साय स्नेह, मतलब इसका हम किसी को धन्यवाद चुका नहीं सकते।
परिवार का, ताऊ का, चाचा जी का, सब लोगों ने हमारा, हाँ भाई बढ़ो, बहुत अच्छा है, जितना उनसे बना हमारा सब।
फिर ये आपने कहा कि संन्यास नहीं लिया है, तो जो बचपन में जो शौक होते हैं वो आपको भी रहे होंगे कि भाई ये चीज़ लेनी है, वो चीज़ लेनी है।
इंसान है,
हम्म।
अभाव में जीवन रहा तो बस हमारे सपने तो बहुत छोटे ही रहे। एक छोटा सा मकान माँ के लिए बन जाए, माँ को चलने में दिक्कत होती है, एक छोटी, आज भी माँ बिना गाड़ी के चलती है, कई बार माँ को गाड़ी हो जाए और आ, घर पे भोजन की व्यवस्था ठीक ठाक हो जाए, बस यही सपने रहे हमारे। इन्हीं में जब हमारे जीवन में कुछ बालाजी की खूब कृपा हुई, हमने कथाएं कर, देखो हम एक स्पष्ट आपको मत बता देते हैं पूरी टीवी के माध्यम से, ये सदियों तक रहेगा आपके साथ। धाम के आने वाली दान पात्र की डोनेशन को आप निजी जीवन में खर्च नहीं कर सकते, ये प्रोटोकॉल है साधना का, शक्ति का।
अच्छा। हम्म।
तो अब हमें निजी जीवन का खर्च चलाना है तो हम बहुत स्पष्ट मत से बता रहे हैं, हमारे माँ बाबूजी हैं, हमें भी वस्त्र लेना, कभी-कभी मन होता है कभी वृंदावन जाना, कभी काशी जाना, कभी माँ बाबू को भी, पिताजी को भी तीर्थ ले जाना, उसके लिए हम कथाएं करते हैं। हमें जो दक्षिणा मिलती है उससे हम अपने परिवार का और खुद का, स्वयं का भी भरण पोषण करते हैं। आचार विचार
और लोग जो लोग तो अब देखते हैं कि आप महंगी महंगी गाड़ियों में घूम रहे हैं, बड़ी बड़ी गाड़ियों में घूम रहे हैं।
अपनी खुद की नहीं होती, आप वो आरटीआई लगा लीजिए।
<laughs>
लोग आते हैं, आप आए, आपने ये कुर्सी बैठा दी, अब जो देखने वाले हैं वो यही समझेंगे बाबा जी देखो क्या वीआईपी कुर्सी पर है। आते हैं श्रद्धा से, गुरुजी इस पर बैठो, तो अब किसी की श्रद्धा को कौन मात दे।
आपको निजी इच्छा नहीं हुई कभी इन चीजों की?
नहीं नहीं, ऐसा भी नहीं है।
हम्म।
हाँ, ऐसा भी नहीं, ऐसा भी नहीं है कि निजी इच्छा नहीं हुई।
हम्म।
आ जाए तो कौन छोड़े साहब।
हम्म।
हाँ, अगर आप भी एक आध गाड़ी अगर रखो अभी बाहर तो ट्रांसफर की तैयारी करो। <laughs> नाम आम, नाम आम आपको चाहिए हो तो हम बता देंगे।
हाँ। तो या, यानी कि और अच्छा वस्त्र वगैरह भी अब आप तो ये खड़ाऊ पहनते हैं।
हाँ, वस्त्र हमारे सादा रहे, कोई कोई कभी कभी विचित्र वस्त्र ले आता पहन लेते हैं, वस्त्रों का हमारा कोई शौक, जो मिल गया वही।
हम्म।
कभी कई बार तो हम कंबल पहन लेते हैं, वस्त्रों का कोई शौक नहीं, जो जिसने दे दी।
अच्छा। और ये जो जीन्स टी शर्ट वगैरह ये
अरे साहब छोड़ो, ये ये पाश्चात्य संस्कृति की ओर ले जाता है।
क्यों? हाँ हाँ।
हमें सनातनीय संस्कृति का प्रचार करना है और हमारा सपना भी है। और हमारी आ, हमें लगता है कि आप जीन्स पैंट टी शर्ट में एक लाख लोगों को खड़ा कर दीजिए, एक धोती कुर्ता में खड़ा कर दीजिए, तुम्हारे एक लाख की जीन्स को कोई नहीं देखेगा, चालीस रुपया की धोती पर सबकी नजर रहेगी।
आजकल तो अच्छा एक ये मुद्दा भी चल रहा है कि कुछ मंदिरों में कहा जा रहा है कि नहीं आप वस्त्र जो हैं इस तरह के ना पहन के आइए।
भारतीय वेशभूषा होनी चाहिए मंदिरों में, ये तो होना ही चाहिए।
हम्म।
भाई आप स्कूल की शिक्षा के लिए ड्रेस कोड लागू, ड्रेस कोड लागू है। स्कूल में आपको जाना है तो ड्रेस पहनना अनिवार्य है। आपके स्टूडियो में आने के लिए प्रोटोकॉल लागू है कि आपको कैमरा के सामने माइक लगाना पड़ेगा और फिर उसके बाद आपको बैठना पड़ेगा। तो मंदिरों में परमात्मा के सामने स्वच्छ पवित्र वस्त्र, जो हमारी भारतीय संस्कृति जिन वस्त्रों की सुरक्षा और रक्षा के लिए हमारे पूर्वजों ने अपने प्राण तक त्याग दिए, उनको पहनने में शर्म कैसी?
नहीं अगर शर्म ना होगा, लेकिन पैंट शर्ट में कोई जा रहा है तो?
जा रहा तो बुराई नहीं, कोशिश करनी चाहिए।
हम्म। क्योंकि कुछ कथावाचक ही और वो सब भी वो कहने लगे कि इससे तो लोग भगवान से दूर हो जाएंगे अगर इतने सारे नियम कायदे लग जाएंगे भगवान के घर पे जाने।
सब जगह नहीं है, पर कोई कोई मंदिर का ऐसे प्रोटोकॉल्स होते हैं, नियम होते हैं।
हम्म।
भाई अगर आपको वहाँ साधना करनी, अगर आपको अनुष्ठान करना है तो आपको पहन के जाना, बाकी तो ठीक है। कोशिश कीजिए, कोशिश नहीं हो पाती है तो बात अलग है, मजबूरी का नाम ठीक ही है।
हम्म। ये बताइए, आपने कहा ये पैसा अपने लिए नहीं चाहिए, वो नहीं चाहिए, लेकिन अब हम सुन रहे हैं कि कुछ लोग फ़ोन कर रहे हैं आपके नाम पे आपसे बात करा देंगे, ग्यारह सौ रुपये दीजिए आपसे बात करा देंगे, ये सब चल रहा है, वो पैसा कहाँ जाता है फिर?
ये दुर्भाग्य है हमारे जीवन का कि हमारे नाम से बहुत ज़्यादा फ्रॉडगिरी की जाती है, बहुत बड़ा।
ये फ्रॉड है, आपकी तरफ से कोई फ़ोन नहीं जाता।
हमारे धाम से तो कोई फ़ोन जाता नहीं, हम लोग उठा ही नहीं पाते हैं, जाना तो दूर की बात है।
हम्म।
और धाम की प्रत्येक व्यवस्था, धाम पर अन्नपूर्णा निःशुल्क है, दरबार निःशुल्क है, हमसे मिलना निःशुल्क है, कथाओं में बैठना निःशुल्क है। लेकिन हमको वर्तमान में सबसे ज़्यादा अगर आघात आघात पहुंच रहा है हृदय को, तो इसी बात से कि हमारे साथ फ़ोटो खिंचवा कर और अपने आप को सेवादार बता करके बहुत से पकड़े गए, जेल भिजवाए गए। लगभग लगभग 20 से 25 लोगों पर एफआईआर की लिस्ट है हमारे वहाँ जिन्होंने फ्रॉडगिरी की। लेकिन वो चीज़ें बहुत व्यापक स्तर पर, बहुत छोटे छोटे तरीके से, भोले भाले लोग जिनकी भावनाएं बहुत दृढ़ हैं बागेश्वर हनुमान जी के प्रति, वो अपनी भावनाओं को व्यक्त करने के लिए और आ, बात करने के चक्कर में उनकी आत्मा है ना, उन्हें लगने लगता कि गुरुजी, तो हम बात तो सहजवश सबसे करते हैं, इसीलिए करते हैं और 18 घंटे इसीलिए मेहनत करते हैं कि कोई हमारे यहाँ से निराश ना जाए और ईश्वर करे ये हमारे अंदर सद्बुद्धि बनी रहे। लेकिन आ, ये हमारे लिए बहुत आघात का विषय है कि हमारे नाम से कोई धंधा करे, क्योंकि धर्म धंधा नहीं है। हमारे यहाँ तो लुटाना हमने सीखा है, जो आए सो लुटाना।
ये आपने अच्छी बात कही कि धर्म धंधा नहीं है, ये ये भी जाना चाहिए लोगों में। लेकिन जैसे आप आप अपनी प्रवचन में भी कहते हैं कि हनुमान जी जो हैं उनसे बड़ा मैनेजमेंट गुरु कोई नहीं।